नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. 7 MARCH 2019 को राहु और केतु राशि परिवर्तन कर रहे हैं और आप Dhanu Rashi, Makar Rashi, Kumbh Rashi, Meen Rashi और लग्न वालों, आपके लिए ये पूरे डेढ़ साल का जो वक्त है कैसा रहने वाला है, आइए हम बतलाने की कोशिश करते हैं। हम बतलाएंगे आपको ब्रह्मांड के अंदर गोचर की घटना की स्थिति आपको क्या शुभ और अशुभ फल देगी। राहु अभी कर्क राशि में चल रहे हैं और केतु Makar Rashi में। इन दोनों का गोचर में पिछले एक से डेढ़ सालों से चलना काफ़ी नुकसानदायक रहा है। और यहाँ पर 7 MARCH 2019 को जब ये अपनी अपनी उच्च राशि में जाएंगे, यानी मिथुन राशि के अंदर राहु चला जाएगा और Dhanu Rashi में केतु चले जाएंगे। ये दोनों ग्रह जब अपनी अपनी उच्च राशि में जाएंगे तो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आएगा। काफ़ी समय से जो आप तकलीफें झेल रहे थे, मानसिक तनाव से गुजर रहे थे, उसमें चेंजिंग आ जाएगा। यानी कि ब्रह्मांड के अंदर एक बहुत बड़ा राहत आएगा, लोग चैन की सांस ले पाएंगे। यहाँ पर एक और घटना घट रही है और वो ये कि शनि के साथ केतु आ जाएंगे, यानी एक साथ मिलकर शनि और केतु क्या करने वाले हैं आपके जीवन में, अच्छा और बुरा, हम ये भी बतलाएंगे। साथ ही ये भी बतलाएंगे आपको कि इनके अगर कोई आपके राशि के अनुसार, लग्न के अनुसार कोई दुष्प्रभाव है तो कैसे बचें। तो चलिए हम आपको पहले बचाव के तरीके बतला देते हैं। अगर आपके लिए राहु थोड़ा भी बुरा प्रभाव देता है तो बुधवार की शाम में एक पानी वाला नारियल लीजिएगा, अपने सर से 3 बार वार कर बहते हुए जल में प्रभावित कर दे और केतु के लिए नियमित रूप से केसर या हल्दी का तिलक लगाइए। सबसे पहले हम बात करते हैं Dhanu Rashi की। Dhanu Rashi शनि की साढ़ेसाती छाती पर चल रही है और धनु वाले काफ़ी परेशान चल रहे हैं और शनि की साढ़ेसाती का प्रभाव आप पर रहेगा ही। तो धनु वालों, सबसे पहले हम बतला दें कि आप जब तक शनि की साढ़ेसाती चल रही है, नियमित रूप से शाम के समय शनि चालीसा का पाठ कीजिए या फिर गजेंद्र मोक्ष का पाठ कम से कम 40 दिनों तक लगातार कीजिए। इससे क्या होगा, जो भी अभी आपके ऊपर बुरे प्रभावों की दशा चल रही है तो उससे आपको बचाव, आपका जीवन में बहुत बड़ा राहत मिलेगा। चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले राहु आपके लिए क्या लेकर आए हैं। राहु उच्च का होकर आपके विवाह स्थान पर हैं और यह एक बहुत अच्छा योग है। आपको विदेश से लाभ होगा। अगर इस समय आप विदेश यात्रा करते हैं तो बहुत अच्छा है। आप चाहें तो विदेश में जाकर प्रवास कर सकते हैं, विदेश में जॉब कर सकते हैं, कुछ दिनों तक रह सकते हैं, या विदेश यात्रा तो करेंगे ही, विदेश से व्यापार करते हैं तो यहाँ भी लाभ मिलेगा। और यहाँ से 11वें और तीसरे भाव पर दृष्टि है, यानी वैवाहिक जीवन के लिए यह समय बहुत अच्छा है। राहु देव आपके लिए विशेष कृपा बनाए हुए हैं और संतान का सुख भी देंगे। लेकिन शनि और केतु की युति बनी हुई है जो आपको थोड़ी सी स्वास्थ्य संबंधी समस्या दे सकता है और चोट चपेट से भी आपको बचकर रहना होगा। साथ ही कमर दर्द, बैक पेन, नर्वस सिस्टम कमजोर होना, ये सभी साइड इफेक्ट हैं शनि और केतु की युति की।
तो ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं Makar Rashi की। Makar Rashi वालों, शनि की साढ़े साती चल रही है और Makar Rashi से तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में राहु और शनि का फल बहुत अच्छा मिलता है, ये तो आपको पता ही है। और छठे भाव का राहु शत्रुहंता योग बना रहा है, यानी आप दुश्मनों को कुचलने की ताकत रखेंगे। अगर इस डेढ़ सालों में अगर कोई आपका कोर्ट कचहरी मुकदमों वगैरह में आप फंसे हुए हैं तो यहाँ पर आपका पक्ष में ही सारी चीज़ें आएंगी, कर्ज से मुक्ति मिलेगा। आप इसमें प्रयास जरूर कीजिएगा, धन तो आएगा ही और इतना आएगा कि आप कर्जों से आराम से मुक्त हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको साथ ही साथ राहु देव मान सम्मान में वृद्धि करा रहे हैं और राहु का एक शुभ फल होता है, वो विदेश यात्रा कराते हैं, यानी आप अपने जन्मभूमि से दूर जरूर जाइएगा, चाहे जहाँ भी जाएं, लंबी यात्रा हो छोटी यात्रा हो, संतान के सुख देते हैं और धन देते हैं। तो जब अच्छा समय हो तो ज़रूर उसका सदुपयोग करना चाहिए। ये डेढ़ सालों का वक्त आपके लिए राहु के यहाँ से बहुत सुंदर है, तो यहाँ पर आप इसका जमकर फायदा उठाइए। अब बात करें अगर शनि और केतु की जैसे युति बन रही है बारहवें भाव में, हालांकि केतु तो अच्छा प्रभाव देता है लेकिन शनि भी अच्छा फल देते हैं, लेकिन युति बन रही है, तो ऐसे में आपको दुष्ट लोगों से सावधान रहने की आवश्यकता है। जो लोग बुरे हैं या कोई अपना ही है जो आपसे दुश्मनी निकालना चाह रहा है, तो ऐसे में उन लोगों से सावधान ही रहिएगा तो अच्छा है। और केतु के लिए नियमित रूप से माथे पर केसर का तिलक या हल्दी का तिलक लगाइए और शनि चालीसा का पाठ करते रहिए। अब बात करते हैं Kumbh Rashi की। Kumbh Rashi जिनका स्वामी स्वयं शनि है और शनिदेव विदेश स्थान पर हैं और आपकी कुंडली में पांचवें भाव का राहु विराजमान है और केतु शनि की युति आपके लाभ स्थान पर है। इसका मतलब ये है कि देव योग से आपको धन दौलत की प्राप्ति होगी, जो भी होगा भाग्य के भरोसे होगा और देव योग से होगा, यानी आपको आपके पितरों का आशीर्वाद मिलेगा और आपके पिछले जन्म के पुण्य फल की प्राप्ति इस जन्म में जरूर मिलेगी। तो अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं या उनकी तैयारी कर रहे हैं मेडिकल में जाने की, तो बहुत अच्छा योग है, आपको सफलता जरूर मिलेगी। उच्च शिक्षा वाले क्षेत्र में अगर आप जाना चाहते हैं, जैसे आईएएस, आईपीएस जैसे पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इसमें सफल रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर राहु ऊंचाइयाँ दे रहा है। आपको प्रॉपर्टी, जुए, सट्टे से लाभ होगा, प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। आप चाहें तो गाड़ी बंगला इस समय ले सकते हैं, थोड़ा भी प्रयास कीजिएगा तो ज़रूर आपके आप ले पाएंगे। आप अगर इस समय एक पन्ना और गोमेद सलाह लेकर धारण करते हैं तो इस समय आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। और शनि और केतु की युति के लिए शनि चालीसा का पाठ करें और केतु के लिए केसर का तिलक या हल्दी का तिलक जरूर लगाएं। बात करते हैं Meen Rashi की। उच्च का होकर चौथे भाव में रहेंगे राहु, प्रॉपर्टी आप खरीद सकते हैं।
सुख साधनों में वृद्धि होगा। दसम भाव में शनि और केतु की युति रहेगी, जो आपको करियर और रोजगार का सुख दे रहा है। यानी बहुत आसानी से आपका करियर भी ऊंचाइयों पर जाएगा और अगर आप कुछ नया खोलना, बिजनेस करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है, कर सकते हैं। जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो प्रयास तेज कीजिए, आपको जॉब की प्राप्ति होगी, मान सम्मान बढ़ेगा। और Meen Rashi का स्वामी स्वयं बृहस्पति हैं, बहुत अच्छी स्थिति में है। अगर थोड़े बहुत यहाँ पर कुछ बुरे प्रभाव भी रहेंगे तो आपके राशि के स्वामी आपका बचाव करते रहेंगे। आप इस समय अपनी गाड़ी ले सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, गाड़ी, बंगला, भूमि, भवन, जायदाद संबंधी सुख दे रहा है राहु। लेकिन केतु और शनि की युति हड्डी संबंधी परेशानी दे सकता है, बैक पेन, कमर दर्द, पैरों में दर्द जैसी समस्या देगा। इनसे बचने के लिए नियमित रूप से शनि चालीसा का पाठ करें और केसर या हल्दी का तिलक जरूर लगाइए रोज सुबह नहाने के बाद। सलाह लेकर एक पुखराज भी पहन सकते हैं ताकि बृहस्पति और मजबूत हो, या पीली हल्दी की गांठ जरूर धारण कर लीजिए ताकि देवगुरु बृहस्पति का शुभ फल आपको मिलता रहे। तो ये थी आप राशियों के लिए राहु और केतु के राशि परिवर्तन का हाल। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो LIKE कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, SHARE कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।